गुड मॉर्निंग बच्चों। जैसा कि आपको पता है कि कक्षा एक और दो के लिए जो avsar app के अंदर ही आपका सर्टिफिकेट है, जो आपका रिपोर्ट कार्ड है, जो आपका रिजल्ट है, वो उसी से आप डाउनलोड कर सकते हैं। उसके लिए क्या करना होगा आपको, सबसे पहले आपने प्ले स्टोर के अंदर जाना है, ठीक है। अगर आपने avsar app को पहले ही डाउनलोड कर रखा है तो आपको वो अपडेट करनी है और प्ले स्टोर के माध्यम से ही वो अपडेट करनी है। अगर डाउनलोड नहीं कर रखी तो आप उसको यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपने लिखना है avsar app. तो avsar app लिखने के बाद यहाँ पे ओपन होगा। देखो, अगर आपने इंस्टॉल नहीं कर रखी है, जहाँ पे अपडेट लिखा हुआ रहा है, यहाँ पे इंस्टॉल लिखा आएगा, तो आप यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर पहले ही इंस्टॉल है तो आपने अपडेट करनी है। ये अपडेट पे जैसे ही क्लिक करेंगे आप, तो जो आपकी डाउनलोडिंग जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। डाउनलोडिंग पूरी होने के बाद ये इंस्टॉल होगी और जैसे ही इंस्टॉल हो जाएगी तभी आपको यहाँ पे ओपन बटन दिखाई देगा। गया है, अब इस पर आप क्लिक करेंगे और आपकी जो avsar app है वो आपकी यहाँ पे दिखाई देगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं पूजा लड़की है क्लास टू की, उसका रिपोर्ट कार्ड जो यहाँ पे आ चुका है। और करना कैसे है, एक बार इसको मैं आपको लॉग आउट करके दिखाता हूँ कि आपने लॉगिन इसके अंदर कैसे करना है। तो सबसे पहले जब आप ओपन करेंगे ये आप, आपको ऐसा दिखाई देगा। यहाँ पे आपने डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करनी है, जैसे मैं अम्बाला कर रहा हूँ, और इसका ब्लॉक सेलेक्ट करना, फिर आपने आपका जो भी ब्लॉक है। फिर यहाँ पे स्कूल देखना है आपने, जो आके देखो यहाँ पे सामने नंबरिंग लिखी है चार पाँच, तो इसमें आपने क्या करना है, अपने स्कूल का जो कोड है वो ढूंढना है। यहाँ पे जैसे स्कूल का कोड है दस एक सौ सड़सठ, तो इस पर क्लिक कर देंगे। तो क्लास सेलेक्ट करनी है, मान लो हम सेकंड क्लास का करते हैं, और नेम में हम यहाँ पे भर देते हैं पूजा जो लड़की है उस पर यहाँ पे इसके नाम पे क्लिक करेंगे। और डेट ऑफ बर्थ आपने यहाँ पे इसकी डालनी है, जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो आपने डालनी है। और ये आपको नोट करना है कि जो डेट है वो दो अक्षरों में होनी चाहिए। जैसे इसका, इसकी जो डेट ऑफ बर्थ है एक तारीख है, तो हम यहाँ पे जीरो एक भरेंगे, और पहला ही महीना है तो जीरो एक ही यहाँ पे करेंगे। और 2014 ये इसका ईयर है तो इसको चार अक्षरों में लिखना है। तो ये सभी ध्यान रखेंगे। तो जो डेट है वो भी दो अक्षरों में होनी चाहिए, मंथ वो भी दो अक्षरों में होना चाहिए, और साल है वो चार अक्षरों में होनी चाहिए। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे, और कंटिन्यू पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो सबसे ऊपर का जो ऑप्शन आएगा रिपोर्ट कार्ड, नीचे है एक्टिव सर्वे। तो आपने रिकॉर्ड, रिपोर्ट कार्ड पे क्लिक करना है।
और आप देख सकते हैं जो ये रिपोर्ट कार्ड है यहाँ पे जनरेट हो चुका है, ठीक है। पूरी डिटेल है इसकी कि हिंदी, इंग्लिश, मैथ में इसके कितने कितने में से, तीस में से कितने नंबर आए हैं, यहाँ पे आप इनका चेक कर सकते हैं। तो ये है रिपोर्ट कार्ड, आप कैसे चेक करोगे। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। तो सभी बच्चों ने अपना ऐसे ही करना है। अगर एक ही घर में दो बच्चे हैं तो आप देख रहे होंगे जो पूजा के सामने इधर राइट साइड में एक एरो का निशान है, इस पर क्लिक करेंगे और करने के बाद ऐड स्टूडेंट पे क्लिक करना है। ऐड स्टूडेंट पे क्लिक करने के बाद आपने क्या करना है, वही प्रोसीजर है, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, फिर ब्लॉक सेलेक्ट करना है, वही स्कूल, या अगर दूसरे स्कूल में है तो आप उसका उनका कोड ही डालना है आपने यहाँ पे। और उसके बाद क्लास सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे नेम सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। नेम करने के बाद आपने फिर क्या करना है, जैसे कोई और बच्चे का देख लेते हैं हम यहाँ पे, लक्ष्मी का करके देख लेते हैं। जैसे जैसे इसकी डेट ऑफ बर्थ मान लो जीरो एक जीरो एक दो हज़ार तेरह, तो इस पर कंटिन्यू करेंगे और कंटिन्यू करने के बाद इनका भी खुल गया है और रिपोर्ट कार्ड पे हम क्लिक करेंगे तो इसका भी ये सर्टिफिकेट जो है यहाँ पे जो रिपोर्ट कार्ड है वो आ चुका है। तो इस प्रकार आप चेक कर लेंगे अपना अपना, ठीक है। Thank you.